Hello students, welcome to my channel basic smart formula. Students, आज हम पढ़ाएंगे आपको, आज science पढ़ाएंगे आपको आज class 5th की। ओके स्टूडेंट्स, कक्षा 5 की science पढ़ाएंगे आपको आज। स्टूडेंट्स फोकस दिस। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल बनाए वीडियो अच्छे लाइक है, चैनल को सब्सक्राइब करना, साइड से लाल वाला बटन है बच्चों ध्यान दीजिए। पढ़ाएंगे आपको आज Chapter 10 पढ़ाएंगे आपको आज class 5th की science का। ओके बच्चों ध्यान दीजिए। Chapter 10 है Pedh Podhon ka Bhojan. ओके स्टूडेंट्स ध्यान दिए, करते हैं हम शुरू। हम सुबह उठने से लेकर रात सोने तक कुछ ना कुछ काम करते रहते हैं, जैसे भोजन करना, खेलना, अपने दैनिक कार्य करना, घर के अन्य कार्य करना, स्कूल जाना आदि। जानते हैं ये सभी कार्य करने की शक्ति हमें कहाँ से मिलती है? शक्ति मतलब ऊर्जा। स्टूडेंट्स आगे ध्यान दीजिए, आइए जानें। सभी जीव जंतु को ऊर्जा भोजन से मिलती है। मजेदार बात यह है कि केवल हरे पौधे ही अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। मनुष्य एवं अन्य जीव जंतु अपने भोजन के लिए पौधों पर निर्भर रहते हैं। इसे हमें हम चार्ट के द्वारा भी समझ सकते हैं। ध्यान दीजिए बच्चों, पौधों में देखिए पोषण, पौधों में पोषण, स्वपोषी से स्वपोषी जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, जैसे हरे पेड़ पौधे, उन्हें बोलते हैं स्वपोषी। परपोषी, परजीवी, मृतोपजीवी, सहजीवी, कीटभक्षी, ये सभी अपने भोजन के लिए पेड़ पौधों एवं अन्य जीव जंतुओं पर आश्रित होते हैं। क्या आप जानते हैं कि पेड़ पौधे अपना भोजन किस प्रकार बनाते हैं? पेड़ पौधों का भोजन, पेड़ पौधे अपना भोजन जमीन और हवा से प्राप्त करते हैं। जिस प्रकार हमें अपना भोजन बनाने के लिए कच्ची सामग्री जैसे चावल, दाल, आलू, मसाले, तेल एवं अन्य सामग्री की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार पौधे भी विभिन्न माध्यमों से अपने भोजन के लिए कच्ची सामग्रियों कच्ची सामग्रियां प्राप्त करते हैं। जैसे बच्चों आगे ध्यान दीजिए, जैसे कच्ची सामग्री, कच्ची सामग्री में आते हैं जल एवं खनिज लवण, स्रोत में आते हैं मिट्टी, माध्यम जड़ द्वारा मिट्टी से अवशोषित करके तना एवं शाखाओं के माध्यम से पत्तियों तक पहुंचाना। दूसरा पॉइंट देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल माध्यम इसका पत्तियों द्वारा स्थित सूक्ष्म रंध्र स्टोमेटा द्वारा। देखिए आगे, पौधे में भोजन निर्माण की प्रक्रिया प्रक्रिया पौधे के हरे भाग विशेषकर उसकी पत्तियों में पर्णहरित क्लोरोफिल होता है। क्लोरोफिल सूर्य की ऊर्जा को इकट्ठा करने में पत्तियों की मदद करता है। समझे बच्चों आप? इस क्रिया में पौधे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड गैस तथा जड़ द्वारा भूमि से जल व लवण को अवशोषित कर भोजन कार्बन डाइऑक्साइड कार्बोहाइड्रोक्साइड का निर्माण करती है। सूर्य के प्रकाश में भोजन बनाने की क्रिया को प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस कहते हैं। समझ रहे हैं बच्चों आप? इसे हम इस प्रकार से भी समझ सकते हैं। बच्चों ये डायग्राम दिया हुआ चित्र, इसको आप देखकर समझ सकते हैं इसको आप। ओके बच्चों, आगे ध्यान दिए। देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस जल, सूर्य का प्रकाश पत्तियों में प्रमाणित मिलकर बनता है कार्बन कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट प्लस ऑक्सीजन। समझे बच्चों आप? आगे ध्यान दिए। प्रकाश संश्लेषण संश्लेषण का महत्व। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा बने कार्बोहाइड्रेट का उपयोग पौधे में तुरंत हो जाता है या वह अघुलनशील मंड स्टार्च के रूप में पौधों में इकट्ठा हो जाता है। भोजन बनाने की इस प्रक्रिया में पौधे ऑक्सीजन गैस पर्णरंध्रों द्वारा बाहर निकल निकालते हैं, जो हमारे वायुमंडल को शुद्ध रखती है। ऑक्सीजन गैस का प्रयोग सभी जीव जंतु सांस लेने के लिए करते हैं। पत्तियों द्वारा निर्मित भोजन पौधे एवं विभिन्न भागों जैसे जड़, तना, पत्तियों अथवा फलों में संचित कर लिया जाता है। जड़ों के द्वारा अवशोषित अतिरिक्त जल पत्तियों से वाष्प के रूप से बाहर निकलता रहता है। इस क्रिया को वाष्पोत्सर्जन तथा इंग्लिश में बोलते हैं ट्रांसपिरेशन कहते हैं। पौधे पत्तियों के इन्हीं छिद्रों द्वारा दिन रात श्वसन क्रिया करते हैं, हमारी तरह श्वसन क्रिया। समझे बच्चों आप? समझ में आया? आगे ध्यान दिए, आगे ध्यान दिए। मैं पेड़ पौधे भी ऑक्सीजन लेते हैं तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकालते हैं। सोचिए, यदि प्रकाश संश्लेषण ना हो तो क्या होगा?
यदि सूर्य ना हो तो क्या होगा? यदि पेड़ पौधे ना हो तो क्या होगा? समझ बच्चों आप? आगे ध्यान दिए। पौधों में भोजन की अन्य विधियां। बरसात के दिनों में आपने गोबर या कूड़े की ढेर पर, कूड़े ढेर पर वर्षों की छाल पर छत्ते छत्ते जैसी संरचना देखी होगी या बड़े बड़े वर्षों की तनों, शाखाओं एवं पत्तियों से लिपटी रस्सीनुमा संरचनाएं। सोचिए, इनमें ना तो पत्तियां रहती हैं और ना ही क्लोरोफिल, तो ये कैसे जीवित रहते हैं? ये अपना भोजन कैसे बनाते होंगे? आइए जानें। कुछ पौधे अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते, ये अपना भोजन मृत एवं सड़े गले पदार्थों से ग्रहण करते हैं। उन्हें मृतोपजीवी, मतलब इंग्लिश में बोलते हैं इनको, इसको सेप्रोफाइट्स कहते हैं, जैसे कुकुरमुत्ता आदि। आपके क्षेत्र में इस तरह के पौधे को क्या कहा जाता है, बताइए। आगे ध्यान दिए, ऐसे पौधे एवं जंतु जो अपने भोजन के लिए दूसरे जीवित पौधे एवं जंतुओं पर निर्भर, निर्भर रहते हैं, उन्हें परजीवी, इंग्लिश में बोलते हैं पैरासाइट्स कहते हैं, जैसे, जैसे अमरबेल का पौधा आदि। जिन पौधों से वह पोषण प्राप्त करते हैं उन्हें परपोषी कहते हैं। सही में आया बच्चों आपको? आगे ध्यान दिए, क्या आप भी अपने आसपास ऐसे पौधे को देखते हैं जो दूसरे वर्षों से लिपटे रहते हैं? उनके नाम बताइए। आगे ध्यान दिए, कीट पतंग खाने वाले पौधों का संसार। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि कुछ पौधे बहुत ही चतुराई से अपने भोजन के कीट पतंगों को पकड़ते और खाते हैं। इन पौधों की पत्तियां अब बहुत विचित्र विचित्र होती हैं। पौधे दलदली भूमि या तालाब के समीप पाए जाते हैं, जहां नाइट्रोजन की कमी रहती है। पौधे अपने भोजन में नाइट्रोजन की आवश्यकता कीट पतंगों को पकड़कर तथा उनको पचा पचा पूरा करते हैं। ये पौधे हैं। समय बच्चों आप आगे ध्यान दिए। फर्स्ट देखिए, वीनस फ्लाई ट्रैप, इंग्लिश में वीनस फ्लाई ट्रैप भी कहते हैं। इन पौधों की पत्तियां चपटी दो भागों में बीच से जुड़ी रहती हैं तथा उसकी पत्तियां किनारे से नुकीली होती हैं। उड़ते हुए कीड़े जैसे ही पत्तियों पर बैठते हैं, पत्तियों के दोनों हिस्से बंद हो जाते हैं। समझे बच्चों आप? आगे ध्यान दिए, कीड़े उसमें कैद हो जाते हैं। पत्तियों से निकलने वाला पाचक रस उसे गला देता है तथा पौधे द्वारा उसे पचा लिया जाता है। दूसरा पॉइंट देखिए, नेपेंथिस, इंग्लिश में बोलते हैं नेपेंथिस।
देखो ये लाई। तू की लाई।
इस पौधे को घटपर्णी का पौधा मतलब पिचर प्लांट भी कहते हैं, क्योंकि इसकी पत्तियों के आगे वाला भाग लंबे घड़े के आकार जैसा होता है। इसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा रहता है। घड़े के ऊपर मीठा व खुशबूदार रस निकलता है, जिसके कारण कीट पतंगे उसके मुख के पास आते ही फिसल कर अंदर चले जाते हैं और उसका ढक्कन बंद हो जाता है। क्या आपने भी ऐसे पौधों को देखा है जो कीट पतंग खाते हैं? बड़ों से पूछकर उसके नाम बताइए। आगे ध्यान दिए, पौधों एवं जंतुओं की परस्पर निर्भरता। अब तक हमने जाना कि पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं और सभी जंतु भोजन के लिए पौधों पर निर्भर रहते हैं। यदि पौधे ना हो तो किसी भी जीव को भोजन नहीं मिलेगा। ओके बच्चों, समझ में आया? आगे ध्यान दीजिए बच्चों, सोचिए, यदि जंगल में पेड़ पौधों की संख्या कम हो जाए तो खरगोश, बकरी, हिरन आदि शाकाहारी जीवों पर क्या असर पड़ेगा? दूसरा पॉइंट, यदि शाकाहारी जीवों की संख्या कम हो जाएगी तो मांसाहारी जनताओं का क्या होगा? तीसरा पॉइंट देखो, यदि शाकाहारी जीवों की संख्या बढ़ने लगे तो। आगे देखिए, समझ में आया स्टूडेंट्स? इन्हें भी जाने। पहला पॉइंट देखिए, शाक सब्जी खाने वाले जंतु शाकाहारी को बोलते हैं, शाकाहारी को कहते हैं हर्बीवोर्स। दूसरा पॉइंट, मांस मछली खाने वाले जंतु मांसाहारी होते हैं, कार्निवोर्स इंग्लिश में कहते हैं। तीसरा पॉइंट, पौधे एवं जंतु दोनों को खाने वाले जंतु को बोलते हैं सर्वाहारी, इंग्लिश में बोलते हैं ओमनीवोर्स। ओके बच्चों, समझ में आया? आगे ध्यान दीजिए। इस प्रकार हम देखते हैं कि भोजन की निर्भरता के आधार पर पौधों से लेकर मांसाहारी जंतुओं तक की एक सीधी कड़ी बन जाती है, जिसे हम खाद्य श्रृंखला मतलब कि फूड चेन कहते हैं। चित्र को ध्यान से देखिए और बताइए। बच्चों, चित्र को ध्यान से देखिए और बताइए देखकर। पहला पॉइंट देखिए, हरे पौधे को कौन जंतु खा रहा है? दूसरा पॉइंट देखिए, बकरी को कौन खा रहा है? आगे ध्यान दिए। इस प्रकार हमने देखा कि खाद्य श्रृंखला में प्रत्येक जीव प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से एक दूसरे से जुड़े रहते हैं जुड़े रहते हैं। इसके किसी भी हिस्से में असंतुलन से पूरी श्रृंखला असंतुलित हो जाती है, जिससे पूरा पर्यावरण, पर्यावरण प्रभावित होता है। इस प्रकार खाद्य श्रृंखला विभिन्न जीवों की संख्या को संतुलित एवं नियंत्रित करती है, जो पर्यावरण संतुलन में मदद करती है। आइए इसे करके समझें। पहला पॉइंट देखिए, चित्र के अनुसार कार्ड अथवा दियासलाई से आकृति बनाइए। दूसरा पॉइंट देखिए, नीचे वाला कोई एक कार्ड या दियासलाई खिंचाई तो क्या होगा। तीसरा पॉइंट देखिए, आकृति नष्ट हो जाती है। हमने जाना कि पौधे एवं जंतु दोनों ही एक दूसरे पर निर्भर है। पौधों द्वारा निकला ऑक्सीजन जंतुओं के लिए तथा जंतुओं पर छोड़ा, छोड़ा गया, छोड़ा गया कार्बन डाइऑक्साइड पौधों को भोजन बनाने के लिए आवश्यक है। हम सभी की, हम सभी की ज़रूरतें पूरी ही पूरी हो, इसके लिए हम अधिक से अधिक पौधे लगाएं, पेड़ पौधे एवं जंतुओं की रक्षा करें और पर्यावरण संरक्षित, संरक्षित एवं सुरक्षित रखें। ओके बच्चों, समझ में आया? ये हमने करवा दिया आपको दसवां चैप्टर, इसको आप अच्छे से तैयार कर लें। बच्चों वीडियो अच्छी लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए ऐसी हर रोज वीडियो लाते रहेंगे। टेक केयर बच्चों।